हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek और वेलकम एक बार फिर से आप सभी भारत के फ्यूचर डॉक्टर्स का। दोस्तों, लास्ट के 24 आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हर एक NEET एस्पिरेंट के लिए, बिकॉज आपने जितना कुछ पढ़ा है वन एंड हाफ ईयर में, वो सब कुछ लास्ट के 24 आवर्स में कैसे रिवाइज़ करें और क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें। बिकॉज कई बार होता क्या है कि हम जब एग्ज़ाम पास आता है और टाइमिंग 24 आवर्स से भी कम की होती है तो हमारी जो एंजाइटी लेवल है वो बहुत ज़्यादा होती है। हम सोचते हैं क्या पढ़ें कैसे पढ़ें और कहीं हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा। ऐसे जो नेगेटिव थॉट्स आपके दिल में आते हैं वो आपको और बच्चों जो होते हैं आपके कंपटीटर उनसे कमज़ोर कर देते हैं। तो इन लास्ट के 24 आवर्स में, यानी अभी जो है मॉर्निंग के लगभग 10 ए एम समथिंग हो चुके हैं और कल 10 ए एम तक जब आप घर से निकलेंगे सेंटर के लिए, तब तक आपका रूटीन क्या होना चाहिए, आपको कितना पढ़ना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, बहुत सिंपल से समझिए कि आज आपको एक्स्ट्रा कुछ भी पढ़ना नहीं है। आपने जितना पढ़ना था वो पढ़ लिया है लास्ट के वन एंड हाफ टू ईयर, ठीक है। अब आपके पास सिर्फ इतना टाइम बचा है कि आपने जितना कुछ पढ़ा है उसको आप रिवाइज़ कर लें। रिवाइज़ कैसे करना है, क्योंकि आप एक एक टॉपिक तो रिवाइज़ कर नहीं सकते हैं। आपके पास अगर मैं बताऊं पढ़ने के लिए लगभग 12 से 15 घंटे ही बचे हैं, बिकॉज रात में आपको थोड़ा सोना भी होगा, ठीक है। तो इन 12 से 15 घंटों में आपको सबसे पहले अपनी फिजिक्स की नोट्स उठानी होगी, जिसमें आपने सभी फार्मूलेज, डेरिवेशंस, वैल्यूज़ लिखी होंगी। बस उन्हीं फार्मूलेज, डेरिवेशंस, वैल्यू को एक बार पूरा रिवाइज कर लीजिए। अभी कोई क्वेश्चन सॉल्व मत करिएगा, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, नहीं लगे गलती से कोई क्वेश्चन, तो आप कहीं ना कहीं अपने आप को कमज़ोर मानेंगे और आपके अंदर नेगेटिव फीलिंग्स भी जनरेट होने लगेंगी। तो आज सिर्फ इतना करिएगा कि जितने भी डेरिवेशंस, फार्मूलेज हैं, वैल्यूज़ हैं, उनको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। इतना करने में मुझे लगता है कि आपका कम से कम 3 से 4 घंटा लग जाएगा, बिकॉज आपको फर्स्ट चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर तक की चीज़ें रिवाइज करनी है, तो ये टाइम टेकिंग होगा, ठीक है। रिवाइज हो जाए, फिर आप एक बार केमिस्ट्री को ऐसे ही मैथ्स, ठीक है। अगर आप मान लीजिए इस वीडियो को देखने के बाद स्टार्ट करते हैं तो आपका जो है लंच से पहले फिजिक्स हो जाएगा, लंच कर लीजिए, फिर जो 2 से 5 का टाइम है वो केमिस्ट्री का, और फिर 1 घंटे रिफ्रेश हो जाइए, फिर आप जो है 6 से लेकर 9 बजे तक आपकी बायोलॉजी का हो जाएगा। ये तीनों कंप्लीट हो जाए, आराम से फ्रेश होके सो जाइए। मॉर्निंग में उठने के बाद एक बार यही चीज़ें रिवाइज कर लीजिएगा, डेट्स इट. बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है। और अब ये मत सोचिए कि आपने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, क्योंकि अब जो समय है इसमें आपको अपने आप पे विश्वास करना है, अपने आप पर बिलीव करिए और अपने एग्जाम में फोड़ के आइए। जो क्वेश्चंस आएगा वही क्वेश्चन अटैम्प्ट करिएगा, फालतू के क्वेश्चंस जो है किसी को देखकर कंपेयरिजन में मत करिएगा, क्योंकि अब आपकी एक एक छोटी छोटी गलतियां भी बड़ी होने वाली हैं। तो अभी से आप सभी बिल्कुल सेफ हो जाएं, सिक्योर हो जाएं। अगर आपको वन 180 में 140 आता है तो 140 क्वेश्चंस ही करें, 180 के चक्कर में ना पड़ें, ठीक है। रूटीन अब कुछ नहीं करना है, शाम को 10 बजे आराम से सो जाइए, सुबह 5:30 का अलार्म लगाइए, फ्रेश हो जाइए। उठने के बाद जल्दी से 1 घंटे का क्विक रिवीजन करिएगा और कुछ भी नहीं करना है। आराम से खाइए पीजिए, बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए, क्योंकि अगर आप टेंशन लेके जाओगे तो आपका एग्जाम अच्छा नहीं होने वाला है। इसीलिए मस्त होके जाइए, मस्त होके पढ़िए और हमेशा अच्छा सोचिए। इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई डाउट्स है यार तो प्लीज़ कमेंट करो, बिना रुके बिना थके मेहनत करो। अपकमिंग ईयर आपका होगा, अपकमिंग न्यू ईयर किसी बेस्ट MBBS कॉलेज में ही हम मनाएंगे। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।